हेलो प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चा लोग, क्या हालचाल, क्या हालचाल। आई होप सब लोग बढ़िया होंगे, फिट एंड फाइन होंगे। तो दोस्तों मैं हूं आपका वही पुराना दोस्त और होस्ट आलोक चौबे, वेलकम करता हूं आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से चैनल PW Little Champs पर, जहां पर हम लोग इस Junoon Pro बैच के अंदर आज एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है motion and time. और आज इस, आज इस लेक्चर नंबर वन में हम बहुत सारी चीजें, बहुत इंटरेस्टिंग सारे टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं अपनी ये क्लास। पर दोस्तों ध्यान से सुनना है आपको, ध्यान से, क्योंकि मैं बीच-बीच में आप लोगों से क्वेश्चंस भी पूछता जाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये हमारे जो चैप्टर का फर्स्ट वर्ड है motion, इसका मतलब क्या है, motion क्या होता है। अच्छा अभी आप लोग मुझे बताइए कि मैं क्या कर रहा हूं, मैं रुका हुआ हूं या चल रहा हूं? बताइए मुझे, मैं रुका हुआ हूं या चल रहा हूं? I am in rest और इन motion. Motion का मतलब होता है चलना, सिंपल सी बात है। रेस्ट का मतलब रुकना और motion का मतलब है चलना। मैं आपको यहां पर लिख देता हूं, रेस्ट मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट जो कि रुका हुआ है, है ना। Motion का मतलब कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है। Motion का मतलब होता है चलना और रेस्ट का मतलब होता है रुका हुआ। तो मैं अभी रुका हुआ हूं या चल रहा हूं, मैं अभी रुका हुआ हूं या चल रहा हूं? तो आप कहेंगे सर अभी तो आप रुके हुए हैं। क्यों रुका हुआ हूं? क्योंकि मेरी जो पोजीशन है वो time के साथ चेंज नहीं हो रही है। पहले भी मैं यहीं पर खड़ा था, यहीं पर कहां? तो पीछे आप देख रहे हैं कि पहले सर ये जो रेस्ट लिखा है उसके आप इस साइड खड़े थे, रेस्ट के इस साइड खड़े थे, यानी time बीतता गया पर आपकी जो पोजीशन है वो चेंज नहीं हुई, आप अपनी जगह से हिले नहीं हो, तो मैं रेस्ट में हूं। अच्छा अब मैं क्या कर रहा हूं, अब मैं क्या कर रहा हूं, क्या मैं रेस्ट में हूं या motion में हूं, मैं रुका हुआ हूं या चल रहा हूं? तो आप कहेंगे सर अब आप चल रहे हैं। भैया अब आप चल रहे हैं क्योंकि आपकी जो पोजीशन है चेंज हो रही है। अभी आप अपने फोटो के पास में हैं, अभी आप चले गए, चलना लिखा है वहां पर, फिर अब आप चले गए इस रॉकेट के पास, यानी आप अब एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहे हो, तो उसे हम कहेंगे कि वो ऑब्जेक्ट motion में है या चल रहा है। यानी दोस्तों कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी वस्तु अगर अपनी पोजीशन चेंज कर रही है समय के साथ तो हम कहेंगे वो motion में है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं कि आज की क्लास में हम किन-किन टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ motion की एंड स्पीड की। Motion जो कि हमने ऑलरेडी देख लिया, अब हम उस motion के कुछ टाइप्स की बात करेंगे कि कितने टाइप के मोशंस होते हैं, और फिर हम बात करेंगे स्पीड क्या होता है, ठीक है। तो चलिए अब हम बात करते हैं motion की। तो मैंने आपको बताया, ये देखो इस ऑब्जेक्ट को देखना, क्या है ये? तो ये एक बॉल है, ठीक है, ये एक बॉल है, अभी ये रखा हुआ है, रखा हुआ है, रखा हुआ है, समय बीत रहा है, समय बीत रहा है, समय बीत रहा है, पर क्या इस बॉल की पोजीशन चेंज हो रही है? बताओ, बॉल की पोजीशन चेंज हो रही है क्या? बॉल की पोजीशन चेंज हो रही है? नहीं हो रही है। तो चलिए अब इस बॉल की पोजीशन को चेंज करवाते हैं और इसे हम खींचते हैं, हम इसे बुलाते हैं, आजा आजा बॉल आजा आजा। तो ये देखो ये बॉल आ गई, यानी बॉल इस पॉइंट से इस पॉइंट तक आ गई अपनी पोजीशन चेंज करके। तो हम कहेंगे ये बॉल motion में थी कुछ समय के लिए और फिर वापस वो बॉल यहां पर रेस्ट में आ गई है, यानी आकर रुक गई है। पर यहां से लेके यहां तक इस पूरी जर्नी में बॉल क्या कर रही थी? Motion कर रही थी, क्योंकि बॉल की जो पोजीशन है वो समय के साथ बदल रही थी। तो हम वही कहेंगे, हम डेफिनेशन वही देंगे motion की, हम कहेंगे कि motion is the change in position of an object with respect to its surrounding in the given interval of time. With respect to in surrounding का मतलब क्या है? अगर पीछे कुछ ना हो, सिर्फ काला हो, यानी सब कुछ ब्लैक हो, सब कुछ ब्लैक हो, तो मैं अगर चलूंगा भी तो आपको समझ में आएगा कि मैं चल रहा हूं? नहीं, क्योंकि पीछे तो सब कुछ ब्लैक है, आपको दिखाई नहीं दे रहा है। अभी आपको कैसे पता मैं रेस्ट में हूं? तो आप मेरे पीछे इस बॉल को देख रहे हैं और बॉल के साथ मेरी पोजीशन को कंपेयर कर रहे हैं कि मैं बॉल के पास खड़ा था और अभी भी वहीं हूं, वहीं हूं, वहीं हूं, पर अब मैं बॉल से थोड़ा सा दूर आ गया, यानी आप उस बॉल से मेरी डिस्टेंस को कंपेयर करके बोल रहे हैं कि मेरी पोजीशन चेंज हो रही है। यानी जब कभी भी हम ये देखते हैं कि कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, चल रहा है या रुका हुआ है, तो हम उसके पास वाली चीजों के साथ कंपेयर करते हैं। जैसे कि किसी बिल्डिंग से मैं चल रहा हूं तो बिल्डिंग से मेरी दूरी बढ़ती जा रही है, इसका मतलब मैं motion में हूं। तो वो बिल्डिंग क्या हो गई? वो मेरा सराउंडिंग हो गया। उसके रिस्पेक्ट में हम देखते हैं कि हमारी पोजीशन समय के साथ बदल रही है या नहीं, और अगर बदल रही है तो हम कहेंगे कि हम motion में हैं, वरना नहीं है। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया motion क्या होता है। अब हम बात करते हैं कि ये जो motion है ये कितने टाइप का होता है, यानी टाइप्स ऑफ motion की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए, ये आपके जैसा ही एक बच्चा है जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है पप्पू। ये हमारा दोस्त है, आपका भी दोस्त है, जिसे हम कहते हैं प्यार से पप्पू, पप्पू प्रसाद, पप्पू प्रसाद, या हम कहें शॉर्ट फॉर्म पीपी। तो ये हमारा एक दोस्त पीपी है, ये क्या कर रहा है? साइकिल चला रहा है, साइकिल चला रहा है। और आप देख रहे हैं कि जो रास्ता है वो एकदम सीधा रास्ता है। और आपको कैसे पता चल रहा है ये साइकिल चला रहा है? तो आपको दिख रहा होगा कि इसके पीछे कुछ पेड़ हैं जो कि कहां जा रहे हैं, पीछे की ओर जा रहे हैं। पर क्या सच में ऐसा हो रहा है, पेड़ पीछे जा रहे हैं? नहीं, ये जो हमारा पीपी है वो आगे जा रहा है और इस वजह से हमें लग रहा है कि जो पेड़ है वो सारे पीछे जा रहे हैं। तो हमें लग रहा है कि ये motion में, क्योंकि इसके रिस्पेक्ट में जो चीजें हैं, इसके पीछे जो चीजें हैं वो बदल रही हैं समय के साथ। तो हमको पता है ये motion में अच्छी बात है, पर ये कौन से motion में है? तो हमारा दोस्त बच्चों जो पीपी है वो एक स्ट्रेट रोड पर ट्रेवल कर रहा है, एक सीधे रास्ते पर जा रहा है।
यानी वो आप देख रहे हैं कहीं भी मुड़ नहीं रहा है, कहीं भी वो टर्न नहीं ले रहा है, वो सीधे चलता जा रहा है। तो जब कभी भी कोई भी वस्तु, कोई भी ऑब्जेक्ट एक सीधे रास्ते पर, एक स्ट्रेट रोड पर, एक स्ट्रेट पाथ पर ट्रेवल करता है, तो हम कहेंगे उस ऑब्जेक्ट का जो motion है वो कैसा है, वो है motion in a straight line, यानी एक सीधी रेखा में motion कर रहा है, वो, वो मूव कर रहा है। Motion along a straight line is known as rectilinear motion और motion along a straight line। यानी जब कभी भी कोई वस्तु किसी एक सीधी रेखा में, एक सीधे रास्ते पर ट्रेवल करता है बिना मुड़े, बिना टर्न लिए, तो हम कहते हैं उसका motion कैसा है, रेक्टिलीनियर motion है। यानी वो रेक्टिलीनियर motion कर रहा है या एक सीधी रेखा में motion कर रहा है। समझ में आपको आ गया कि रेक्टिलीनियर motion का मतलब क्या है, कोई भी ऑब्जेक्ट एक सीधी रेखा में मूव कर रहा है, बात खत्म। अगला टाइप सर्कुलर motion. अब ये आप लोगों ने झूला तो झूला ही होगा मेले में, जिसमें आपको अलग-अलग घोड़े पर अलग-अलग लॉयन होते हैं और टाइगर होते हैं, उन पर बैठा दिया जाता है और आप गोल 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 घूमते हैं। इसके अलावा बच्चों वो जो बड़ा वाला झूला होता है उसमें भी आप लोग गोल गोल घूमते हैं। फिर आप लोग अगर रेस लगाते हैं तो एक सर्कुलर ट्रैक में गोल गोल घूमते हैं। तो जब कभी भी कोई ऑब्जेक्ट किसी सर्कुलर पाथ में, किसी सर्कल में मूव करे, तो हम कहेंगे उस ऑब्जेक्ट का जो motion है वो कैसा हो रहा है, सर्कुलर motion हो रहा है। The motion of an object in a circular path along the circumference of a circle is known as circular motion. अब मुझे आप इस सर्कुलर motion के कुछ और एग्जाम्पल बताइए। चलिए आपको एक हिंट देता हूं कि मेले में कभी आप लोगों ने देखा होगा तो एक बड़ी सी दीवार होती है कुएं जैसी, और वहां पर कोई होता है जो बाइक चलाता है, तो क्या होता है उसका नाम वो बताइए। और इसके अलावा आप मुझे एक दो और सर्कुलर motion के एग्जाम्पल बताइए। मैंने बता दिया सर्कुलर motion क्या होता है, जब कभी भी कोई ऑब्जेक्ट किसी सर्कुलर पाथ में motion करता है तो उसे हम कहते हैं सर्कुलर motion. ठीक है दोस्तों, चलिए अब आपको अगला टाइप बताता हूं, पीरियोडिक motion. आपको क्या करना है, एक पत्थर लेना है, उसको एक रस्सी से बांधना है और ऐसे ऐसे छोड़ देना है। तो पत्थर क्या करेगा, इधर जाएगा, फिर वापस यहां आएगा, फिर यहां जाएगा, फिर यहां जाएगा, यानी वो बार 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 अपने motion को रिपीट कर रहा है। यानी जब कभी कोई ऑब्जेक्ट अपने motion को बार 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 रिपीट करे, यानी एक फिक्स इंटरवल ऑफ time के बाद वापस अपनी इनिशियल पोजीशन पर आ जाए, तो उसे हम कहेंगे वो पीरियोडिक motion कर रहा है। जैसे ये जो आपका पेंडुलम है वो इस पॉइंट ए पर आ रहा है, फिर वो यहां से इस पॉइंट बी पर जा रहा है, वापस पॉइंट ए पर आ रहा है। अब ए पर ए से बी तक जाने और वापस बी से ए तक आने में इसको मान लेते हैं जो समय लग रहा है वो लग रहा है टू सेकेंड्स। यानी बच्चों हर दो सेकंड बाद आप चेक करोगे तो ये जो पेंडुलम है वो आपको पॉइंट ए पर ही मिलेगा, क्योंकि ये फिक्स टाइम के बाद वापस अपनी इनिशियल पोजीशन पर आ रहा है। और जब कभी भी कोई ऑब्जेक्ट इस प्रकार का motion करता है, यानी एक फिक्स्ड टाइम के बाद अपने motion को स्टार्ट करता है, जीरो से स्टार्ट करता है, उसे हम कहते हैं वो पीरियोडिक motion कर रहा है। A motion that repeat itself after equal interval of time is known as periodic motion. यानी एक फिक्स समय के बाद वो अपने आप को रिपीट कर रहा है तो उसे हम कहेंगे पीरियोडिक motion. और आप लोगों ने देखा होगा कि घरों में हमारे घड़ी लगी होती है एक, उस घड़ी में भी नीचे क्या होता है, एक पेंडुलम लगा होता है। अच्छा, ये तो पता होगा ना आपको कि इसको क्या कहते हैं, इस पूरे को कहते हैं पेंडुलम, इस पूरे को कहते हैं बच्चों हम पेंडुलम। और यहां पर ये जो रस्सी है, इस रस्सी को कहा जाता है थ्रेड, थ्रेड, रस्सी को हम कहते हैं थ्रेड, है ना। और नीचे ये जो बॉल लगी हुई है, इस बॉल को कहा जाता है, इस बॉल को कहा जाता है बॉब, इस बॉल को कहा जाता है बॉब, ठीक है, समझ गए। तो इसे हम कहते हैं पेंडुलम, जिसमें एक रस्सी होती है और नीचे एक बॉब होता है, नीचे एक बॉब होता है, बॉल होता है और ऊपर एक रस्सी होती है, और इस चीज को, इस पूरे को हम कहते हैं पेंडुलम, ठीक है। अब आपके लिए कुछ सवाल, अब मेरे पास आपके लिए कुछ सवाल हैं, आपको क्या करना है, इन मोशंस को देखना है और बताना है कि ये किस टाइप के motion है। जरा ध्यान से देखो, आपको बताना है एक सोल्जर है जो कि मार्च पास्ट में है, मार्च पास्ट में सोल्जर कैसे चलते हैं, वो ऐसे चलते हैं, परेड कर रहे हैं, आपने परेड देखी होगी बच्चों, सोल्जर परेड कर रहे हैं, तो वो जो परेड कर रहे हैं तो वो motion कैसा हो रहा है, वो सर्कुलर पाथ में motion करते हैं, वो ऐसे सिंपल पेंडुलम की तरह ऐसे झूलते रहते हैं, या वो एक सीधी रेखा में motion करते हैं, स्ट्रेट लाइन में करते हैं। इसका आंसर आपको बताना है। तो ये रहा आपका फर्स्ट क्वेश्चन, जिसमें आपको बताना है कि एक सोल्जर अगर वो मार्च पास कर रहा है, परेड में हिस्सा ले रहा है, तो किस टाइप का motion कर रहा है। फिर उसके अलावा आपको बताना है एक बुल कार्ट है जो कि एक स्ट्रेट रोड पर मूव कर रहा है, इसमें आपसे खुद ही कहा गया है एक सीधे रास्ते पर motion कर रहा है एक बुल कार्ट, देखो सीधे रास्ते पर motion कर रहा है, उसमें लिखा गया है कि स्ट्रेट रोड पर motion कर रहा है, यानी इसका जो motion है वो कैसा है, रेक्टिलीनियर है, या हम कहें motion in a straight line, rectilinear या motion in a straight line, तो ये भी सही हो जाएगा। और इसका आंसर जो है soldier in a march past, वो भी तो एक सीधी रेखा में motion कर रहा है दोस्तों, तो उसका जो motion है वो भी कैसा कहलाएगा, वो भी कहलाएगा रेक्टिलीनियर।
लीनियर motion या motion in a straight line, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा ये देखो, hands of an athlete in a race, यानी एक एथलीट जब वो दौड़ रहा है तो उसके हाथ क्या हो रहे हैं, आगे पीछे आगे पीछे, यानी बार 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 उसके जो हाथ हैं वो अपनी पोजीशन पर आ रहे हैं और खुद को रिपीट कर रहे हैं, यानी वो एक फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम के बाद आगे आ रहे हैं, पीछे जा रहे हैं। तो ये जो motion हो रहा है हाथों का, हैंड्स का एक एथलीट के रेस के दौरान, वो कौन सा motion है? तो बहुत सिंपल है, हाथ एक बार आगे एक बार पीछे, एक बार आगे एक बार पीछे, यानी उस घड़ी के पेंडुलम जैसे वो आगे पीछे हो रहे हैं। तो इसीलिए ये जो motion होगा वो कहलाएगा पीरियोडिक, ये कहलाएगा पीरियोडिक motion. अगला, pedal of a cycle bicycle in a motion, यानी एक साइकिल है जो कि मूव कर रही है तो उसमें जो पैडल है वो कैसा motion कर रहा है। तो पैडल हम मारते हैं तो पैडल ऐसे गोल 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 घूमता है, पैडल ऐसे गोल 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 घूमता है ना दोस्तों, आपने देखा होगा साइकिल चलाई होगी, तो पैडल क्या कर रहा है, गोल घूम रहा है, यानी एक सर्कुलर पाथ में motion कर रहा है। और अगर सर्कुलर पाथ में motion कर रहा है तो हम क्या कहेंगे, वो कर रहा है सर्कुलर motion, वो कर रहा है सर्कुलर motion, क्योंकि साइकिल का जो पैडल है वो गोल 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 घूमता है, ठीक है। देख सकते हैं आप यहां पर ये कैसे घूम रहा है, गोल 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 गोल, तो इसे हम कहेंगे कि ये सर्कुलर motion कर रहा है। समझ में आपको आ गया होगा, है ना। अब बताइए कि अर्थ जो है वो सन के अराउंड कैसे motion करती है। तो ये रहा हमारा सन और अर्थ, इस सन के चारों तरफ हमारी जो अर्थ है वो इस सन के चारों तरफ गोल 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 घूमती रहती है, गोल घूम रही है एक पाथ में, यानी हम इसे कहेंगे कि अर्थ का जो motion है सन के अराउंड वो कैसा है, वो सर्कुलर motion है। ठीक है बच्चा लोग, क्यों बच्चा पार्टी समझ में आया ना? Motion of earth around the sun कैसा motion है, सर्कुलर motion है। अगला देखो, एक पेंडुलम का motion कैसा है, आपको तो ये पता है, ये है पीरियोडिक motion, ये है पीरियोडिक motion. अगला, अब आपको बताना है स्लो एंड फास्ट, कोई चीज स्लो चल रही है या फास्ट चल रही है, आप इसको कैसे बता सकते हैं? यानी it is common experience that motion of some object is slow while that some object is fast. और इसके लिए आप लोगों ने एक कहानी सुनी होगी, एक खरगोश और कछुए की, खरगोश और कछुए की कहानी सुनी होगी, और उसमें आपको पता होगा कि स्लो क्या होता है, फास्ट क्या होता है। स्लो का मतलब बच्चों कोई ऑब्जेक्ट है जो कि ज्यादा समय में छोटी सी डिस्टेंस कवर कर रहा है, यानी बहुत धीरे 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 जैसे बहुत धीरे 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 चल रहा है, धीरे धीरे चल रहा है, तो उसको एक डिस्टेंस कवर करने में बहुत ज्यादा समय लगेगा। वहीं अगर हम बात करें कोई ऑब्जेक्ट फास्ट मूव कर रहा है, इसका मतलब वो बहुत तेज चल रहा है और कम समय में एक बड़ी डिस्टेंस को कवर कर लेगा, तो उसे हम कहेंगे वो फास्ट है। जैसे आप यहां पर देखिए रेस स्टार्ट हो रही है एक खरगोश और कछुए के बीच में। अब जरा ध्यान से देखना, जैसे ही रेस, रेस स्टार्ट होती है, ये जो खरगोश है ये क्या करता है, देखना क्या कर रहा है, ये फिनिशिंग लाइन है, यहाँ से उनको यहाँ तक आना है। अब जो खरगोश है वो फटाफट दौड़ के बहुत तेजी से आता है और आके यहाँ पर रुक जाता है और देखता है कि हमारा दोस्त जो कछुआ है वो क्या कर रहा है। तो कछुआ बेचारा धीरे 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 अपनी चाल से आता है और वो जीत जाता है। ये वाली स्टोरी आप लोगों ने सुनी है, पर यहाँ पर मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि जब ये दोनों एक साथ स्टार्ट कर रहे हैं तो देखना सेम टाइम में कौन ज्यादा दूरी कवर कर रहा है। दोनों स्टार्ट कर रहे हैं, मैंने जैसे ही बोला वन टू थ्री स्टार्ट हो गया motion. देखो सेम टाइम, यानी समय उतना ही लगा, पर सेम टाइम ने इस खरगोश ने इतनी डिस्टेंस कवर की और इस कछुए ने सिर्फ इतनी डिस्टेंस कवर की। यानी दोनों ने टाइम सेम लिया पर अलग-अलग डिस्टेंस कवर की। जिसने ज्यादा डिस्टेंस कवर की सेम टाइम में, हम कहेंगे वो फास्ट मूविंग है, वो तेज मूव कर रहा है क्योंकि वो ज्यादा डिस्टेंस कवर कर रहा है। जिसने सेम डिस्टेंस में सेम टाइम में कम डिस्टेंस कवर की, हम कहेंगे कि वो स्लो मूव कर रहा है, स्लो मूव कर रहा है। अब फास्ट एंड स्लो तो हमको समझ में आ रहा है, पर इस फास्ट एंड स्लो को डिफाइन करने के लिए किस चीज का इस्तेमाल किया जाता है? हम कह रहे हैं फास्ट मूव कर रहा है। अब दो ऑब्जेक्ट हैं जो फास्ट मूव कर रहे हैं, अब उन दोनों को कंपेयर करना है तो हम कैसे कहेंगे कि कै-, कितना फास्ट मूव कर रहा है। जैसे अगर मैं बात करूँ कि आपकी क्लास में दो बच्चे हैं, यानी आप दो दोस्त हैं, दोनों पास हो गए हैं। अब दोनों पास हो गए तो बच्चों पता है हंड्रेड में से थर्टी थ्री नंबर आते हैं तो पास हो गए। पर पास हुए हो तो किस डिवीजन से पास हुए हो, कितने नंबर आए हैं, या हम कहें किस डिवीजन से पास हुए हो, क्या आप लोग एक ही जैसे पास हुए हो या फिर कोई बहुत अच्छे तरीके से पास हुआ है, कोई बस बाउंड्री पे पास हुआ है, इसको कैसे पता लगाया जाता है? तो नंबर्स देख के। अगर 93 है यानी बहुत अच्छे से पास हुए हो, अगर 35 है यानी जस्ट बाउंड्री पर ही पास हुए हो, यानी एक नंबर आ जाता है जो कि कंपेयर करता है। वैसे ही एक fast moving and slow moving object में कौन ज्यादा फास्ट है कौन ज्यादा स्लो है, इसको कंपेयर करने के लिए एक चीज का इस्तेमाल करते हैं जिसे हम कहते हैं स्पीड। और स्पीड क्या होता है? Distance cover by an object in unit time. यानी कोई ऑब्जेक्ट है जो कि पॉइंट ए से स्टार्ट हो रहा है और वो पॉइंट बी तक जा रहा है, और ए और बी के बीच की जो दूरी है वो है दो किलोमीटर, और उस ऑब्जेक्ट को ए से बी तक जाने में जो टाइम लग रहा है वो है एक सेकंड। यानी एक सेकंड में ऑब्जेक्ट ए से बी तक चला गया जो कि दो किलोमीटर की दूरी पर है। तो यूनिट टाइम में या एक सेकंड में जितनी डिस्टेंस वो कवर कर रहा है, यहाँ पर अगर हम किलोमीटर की जगह मीटर कर लें तो ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि मीटर को इस्तेमाल करते हैं सेकंड के साथ और किलोमीटर का इस्तेमाल करते हैं आर के साथ। तो एक सेकंड में दो मीटर की डिस्टेंस कवर कर रहा है। अब यही जो इसने डिस्टेंस कवर की है यूनिट टाइम में, इसे ही कहा जाता है स्पीड। स्पीड का मतलब होता है दोस्तों, स्पीड का मतलब होता है हम क्या करें, ऑब्जेक्ट ने जितनी भी डिस्टेंस कवर की है उसको हम ले लें और हम उसे time से डिवाइड कर दें। जितनी भी डिस्टेंस ले रखी है उसे हम ले लें और उसे हम time से डिवाइड कर दें, तो हम कहेंगे जो आ रहा है डिवाइड करने पर वो कहलाएगा उस ऑब्जेक्ट का स्पीड। अब यहां पर हमें ध्यान देने वाली जरूरत क्या है कि जो डिस्टेंस होता है उसे अगर हम किलोमीटर में ले रहे हैं तो time हम आर में लेते हैं, और अगर डिस्टेंस हम मीटर में ले रहे हैं तो time हम सेकंड्स में लेते हैं हमेशा। अगर आप डिस्टेंस ले रहे हो किलोमीटर में तो time आप आर में लोगे, अगर डिस्टेंस आप मीटर में ले रहे हो तो time आप सेकंड में लोगे। अब देखो अगर हम इसकी स्पीड निकालें तो क्या होगा, देखो मैंने क्या बोला, अगर हम डिस्टेंस मीटर में ले रहे हैं तो time सेकंड में ले रहे हैं, दोनों सही दिया है, तो कितनी डिस्टेंस कवर कर रहा है, दो मीटर, कितनी देर में, एक सेकंड में। तो इस ऑब्जेक्ट की जो स्पीड है वो कितनी हो जाएगी, टू मीटर पर सेकंड। टू मीटर पर सेकंड हमें यह बता रहा है कि अगर ये ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तो हर सेकंड में ये दो मीटर की डिस्टेंस कवर करेगा, हर सेकंड में दो मीटर की डिस्टेंस कवर करेगा, तो ये हो जाएगा इसका स्पीड। जैसे हम कह रहे हैं अगर when we see that say that a car is moving with a speed of 50 kilometre per hour, इसका मतलब ये कार एक घंटे में 50 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर कर रही है, फिर अगले एक घंटे में 50 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करेगी, तो ये हो जाएगा उसका स्पीड। अब हमारे कार में आप लोगों ने देखा होगा एक ऑब्जेक्ट होता है, हमारे कार्स में एक ऑब्जेक्ट होता है बच्चों, वो ऑब्जेक्ट क्या करता है, वो हमें बताता है कि हमारी कार कितनी स्पीड से चल रही है, जिसे आप कहते हैं स्पीडोमीटर, जिसे आप स्पीडोमीटर कहते हैं। याद है, देखा है आपने? तो देखा तो होगा ही भाई, स्पीडोमीटर हमारे कार्स में लगा होता है और वो कुछ ऐसा दिखता है, उसमें एक कांटा होता है जो कि मूव करता रहता है और हमारी स्पीड बताता है। ठीक है बच्चा लोग, तो ये रहा आपके स्पीड का फॉर्मूला जो कि होता है टोटल डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट ने जितनी भी डिस्टेंस कवर की हो उस डिस्टेंस को टोटल time से डिवाइड कर दो तो आपको स्पीड मिल जाएगी। अब अगर हम डिस्टेंस ले रहे हैं किलोमीटर में तो इस चीज का जरूर ध्यान रखना है, time को आवर में लीजिए, अगर डिस्टेंस मीटर में ले रहे हैं तो time को आप सेकंड में लीजिए, तो आपका आंसर सही आ जाएगा। ठीक है, अब यूनिफॉर्म motion का मतलब क्या है, कोई ऑब्जेक्ट एक समान रेट से मूव कर रहा है, यानी वो देखो एक समान रेट से मूव कर रहा है, एक फिक्स स्पीड पर मूव कर रहा है, 50 किलोमीटर की स्पीड पर कोई ऑब्जेक्ट स्टार्ट करता है motion करना और सेम स्पीड से अगर मूव कर रहा है, उसकी स्पीड कभी भी चेंज नहीं हो रही है, ना तो कभी वो स्लो हो रहा है ना कभी फास्ट हो रहा है, तो हम कहेंगे उसका जो motion है वो कैसा है, यूनिफॉर्म है। An object moving along a straight line with a constant speed, constant का मतलब fix speed, then it is said to be in uniform motion. ठीक है, और इस कंडीशन में जो एवरेज स्पीड है वो एक्चुअल स्पीड के बराबर होती है।
अब नॉन यूनिफॉर्म motion का मतलब क्या है? आप साइकिल चला रहे हैं, किसी मार्केट में चले गए, अब मार्केट में बहुत भीड़ है, तो जब आपको खाली रास्ता मिला आपने स्पीड बढ़ा दी, जब भीड़ आई आप फिर स्लो हो गए, फिर खाली रास्ता मिला आपने स्पीड बढ़ा दी, फिर भीड़ आई आपने अपनी स्पीड स्लो कर दी, यानी कंटिन्यूअसली आप अपनी स्पीड को चेंज कर रहे हैं। और अगर कोई ऑब्जेक्ट है जो कि अपनी स्पीड को चेंज कर रहा है तो हम उसके motion को कहेंगे नॉन यूनिफॉर्म motion. समझ में आ गया ना? चलिए अब आपके लिए मेरे पास कुछ सवाल हैं और आपको बताने हैं उसके आंसर। एक बस है जो कि 54 किलोमीटर ट्रेवल कर रही है 90 मिनट्स में, तो आप मुझे उसकी स्पीड बताइए। यहां पर किलोमीटर दिया है, यहां पर मिनट दिया है, तो किलोमीटर के केस में हम आर लेते हैं। स्पीड का फॉर्मूला आप क्या लगाएंगे? आप लगाएंगे स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन time. तो ये फॉर्मूला लगाइए और आंसर बताइए। डिस्टेंस को आप किलोमीटर में लेंगे और time को आर में लेंगे, यहां मिनट में है तो मिनट को आर में कन्वर्ट करके फिर सॉल्व करना, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन था। अगला question, which of the following relation is correct. इसमें से कौन सा रिलेशन करेक्ट है स्पीड, डिस्टेंस और time के बीच में? तो इस सेकंड क्वेश्चन का आंसर भी आप लोग मुझे देंगे। और दोस्तों इसी के साथ हमारा जो लेक्चर नंबर वन है वो होता है एंड। तो चलिए अब मिलेंगे अगले लेक्चर में, उसमें आगे के टॉपिक्स पढ़ेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए, मुस्कुराते रहिए। Tata, bye bye and thank you.